नमस्कार, मैं हूं Ridhi मिश्रा और आप सब देख रहे हैं himcom न्यूज। आज हम बात करेंगे पांच राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव के बारे में। जी हां, 2024 लोकसभा चुनाव से पहले राजस्थान, छत्तीसगढ़ के साथ साथ तीन और राज्यों में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, जिसकी तैयारियों में विपक्षी गठबंधन पूरी तरह जुट गए हैं। 500 साल बाद श्री राम की ayodhya में वापसी हो रही है। आपको बता दें कि 22 जनवरी को ayodhya में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा भी होने जा रही है, जिसमें देश के प्रधानमंत्री श्री narenderModi को निमंत्रण भेजा गया है। अब विपक्षी टीम इस पर भी राजनीति कर रही है। उनका कहना है, मोदी को निमंत्रण क्यों? मोदी सरकार को सत्ता से हटाने के लिए विपक्षियों ने INDIA गठबंधन तैयार किया है। पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव के बाद 2024 में लोकसभा चुनाव भी होने वाले हैं, जिसके लिए rahulGandhi अलग-अलग जगह जाकर लोगों से मिल रहे हैं और उनसे बातचीत कर रहे हैं। वह उनके साथ अलग-अलग काम करके वाहवाही लूटने का प्रयास कर रहे हैं। अब इन सब के बीच rahulGandhi किसान बने हुए भी नजर आ रहे हैं। छत्तीसगढ़ दौरे पर rahulGandhi ने चुनावी रैली को संबोधित करते हुए कहा है कि उन्होंने जनता से किया हर एक वादा निभाया है। rahulGandhi अपनी छवि को कितना निखार पाते हैं और क्या उनकी मोदी सरकार को सत्ता से हटाने की कोशिश सफल होगी? आपको क्या लगता है, ये सब करके rahulGandhi अपने आप को सही उम्मीदवार साबित कर पाएंगे? अपनी राय जरूर बताइए और देखते रहिए himcom न्यूज। धन्यवाद।